हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव रहेंगे, सफलता अवश्य मिलेगी। आप सब स्वस्थ रहिए, मस्त और लाइफ में आगे बढ़ते रहिए। फिर आज का अभी कभी मैं वीडियो लेते हूँ आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी ट्रू इंटेंशन, उनकी डीप फीलिंग्स आपके लिए क्या कुछ चल रहा है उनके लाइफ में, क्या कुछ चल रहा है उनके मन में और वो क्या महसूस कर रहे हैं आपके लिए। चलिए रिलैक्स हो जाइए। आपको वो क्या कहना चाहते हैं, आपके पार्टनर आपसे क्या कहना चाहते हैं, ट्रू इंटेंशन एंड उनकी डीप फीलिंग्स क्या है। एंजल्स प्लीज गाइड करिए, डिवाइन गाइड करिए, कृष्ण गोविंद गाइड करें। काम पर बहुत फोकस है आपके पर्सन, लेकिन कहीं ना कहीं स्ट्रेस एक्शन के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन मूड स्विंग्स हो रहे हैं, ज़्यादा ही सोच रहे हैं। और अगर आपसे बातचीत भी हो रही है तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसी बातें हैं जो आपसे छुपा रहे हैं। आपके पार्टनर आपसे कहना चाहते हैं कि आप अपना स्ट्रेंथ बनाइए रखिए, क्योंकि उनको पता है, वो कहना चाहते हैं कि आप उनके लिए बहुत ही खास हो और जो आप उनकी फीलिंग्स को समझते हो, उन्हें जो सपोर्ट करते हो, वो कोई और नहीं कर सकता, ना ही वो कोई फील कर सकता है जो आप उनके लिए फील करते हो। आपके पर्सन कहना चाहते हैं इस वक्त उनकी वर्तमान भावनाएँ, उनकी ट्रू इंटेंशन है कि आप स्ट्रांग बने रहिए, आपको स्ट्रांग रहना है, आपको घबराना नहीं है, ठीक है। अगर उनके लाइफ में कोई ऑब्स्टिकल है, परेशानियाँ है, तो ये कहना चाहते हैं कि मैं कॉम्प्रोमाइज कर रहा हूँ, ठीक है। और आने वाले टाइम में शायद ये कॉम्प्रोमाइज ना भी करें आपके लिए। अगर इनके लाइफ में कोई प्रॉब्लम चल रही है तो ये आपसे कहना चाहते हैं कि आप स्ट्रांग रहिए। अगर ये इस वक्त कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं तो आने वाले टाइम में कहीं ना कहीं ये कहना चाहते कि मैं बहुत ज़्यादा किसी और के साथ मैं कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकता। ये मेल और फीमेल भी हो सकते हैं आपके पार्टनर, लेकिन इनकी दिली इच्छा हो रही है एक न्यू बिगिनिंग की। अगर आप लोग साथ में भी हो, कोई फाइटिंग वगैरह हुआ है डियर, तो यहाँ आपके पार्टनर के अंदर में गिल्ट है कि उन्होंने आपसे फाइट क्यों किया। हाल देखिए, हो सकता है अचानक से आप लोग में बात बहस हुई, टावर मूवमेंट आया, लेकिन कहीं ना कहीं पूरी तरह ये आपसे दूर नहीं जा पा रहे हैं, ठीक है? इन्होंने मूव ऑन नहीं किया है। आपसे ये कहना चाहते हैं कि उन्होंने मूव ऑन नहीं किया है, ठीक है? अगर आपने सोचा है कि आप मूव ऑन कर जाओगे, ये आपको होने नहीं देंगे। अगर आप उनके नज़र के सामने हो या ना हो, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। आप सही होना चाहिए, आप ईमानदार होना चाहिए, क्योंकि आपको इन्होंने अशब्द भी बोला है, आपको मैनिपुलेट भी किया है, फाइटिंग भी, झगड़े भी हुए, लेकिन आपने सहा है, आपने इंतजार किया है, ये और कोई नहीं कर सकता। इनको मैनिपुलेट करने वाला बहुत लोग हैं, लेकिन आप प्यार देने वाले हो, इनको मोटिवेट करने वाले हो, इनको सपोर्ट करने वाले हो। जब भी दर्द पेन सेपरेशन में होते हैं, आपसे बहस करते हैं, आपसे फाइटिंग करते हैं, दो बातें भी सुनाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनको ऐसा लगता है, अकेले में भी रोते हैं कि इन्होंने आपके साथ ऐसा क्यों किया, ऐसा आपके साथ नहीं करना चाहिए, क्योंकि इनके अंदर माइंड यानी बहुत ये डिस्टर्ब रहते हैं और इनको कोई कुछ बोल देता है, सारा गुस्सा आप पे उतार देते हैं और ये किसी पे भी नहीं उतारते हैं, क्योंकि इनको है, लगता है कि आप पर उनका हक है। कुछ के पार्टनर इस वक्त फाइटिंग करते हुए नजर आ रहे हैं सिचुएशन से, थर्ड पार्टी से, फैमिली से, करियर को लेकर कहीं ना कहीं इनको किसी से फाइटिंग भी हो रही है और बहुत ही अकेलापन महसूस करें। ये आपको रुलाकर, आपसे दूर जाकर, आपसे झूठ बोलकर, ठीक है, आपसे फाइट कर कर ये बंदा टूट चुका है और ये फील कर रहा है। ये आपसे माफी मांगना चाहते हैं बट ये नहीं मांग रहे हैं, ठीक है, क्योंकि थोड़ा इनको कंट्रोल भी किया जा रहा है, ठीक है। ये कंट्रोल भी करें और इनको अपने आप में भी लगा कि मुझे कंट्रोल कर लेना चाहिए, बहुत इमोशंस नहीं दिखाना चाहिए। ये आपके पर्सन की एनर्जी है, लेकिन एक अकेला एक खालीपन है कि आपके बगैर वो कहाँ जाए, एक अटैचमेंट है, एक ट्रू लव की एनर्जी है। तो ये कहीं ना कहीं ये कोशिश करें कि आपसे ये मुलाकात करें, आपसे बात करें, कहीं टाइम स्पेंड करें, लेकिन ये पर्सन आपके क्लोज आने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन हाँ, ये कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं और ये कहना चाहते हैं बहुत देर तक ये किस कहीं और भी होंगे डियर, तो बहुत ज़्यादा ये कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। देखिए डियर, आपके पार्टनर के लाइफ में ऑप्शन भी है जहां ये पार्टनर फ्लर्टिंग कर रहे थे, इवन कि सोशल मीडिया पे हो या कोलिक हो, कोई है आपके पार्टनर के लाइफ में जहां ये पार्टनर, आपका पार्टनर जो भी हो, ये फ्लर्टिंग कर रहे थे, ठीक है। लेकिन कहीं ना कहीं इनको चोट पहुंची है व्यूअर्स, ठीक है, इनको चोट पहुंची है और इनको अब ऐसा लग रहा है कि ट्रू लव क्या है, और ये भी लग रहा है डियर कि शायद ये कहीं इंगेज हो चुके हैं तो कहीं आपको ये ना खो दें। हो सकता है इस बीच आप लोग की फाइटिंग भी हुई है। देखिए ये पर्सन जो भी हो, इतना ये मन में, दिलो दिमाग में इतना स्ट्रेस ले रहे हैं कि सच्चाई को देख नहीं पा रहे हैं या ये सही सोच नहीं पा रहे हैं, ठीक है। कुछ गाने, गाने से रिलेटेड, यहाँ म्यूजिक से रिलेटेड मुझे दिखाई दे रही है कि अगर आपके, आपकी आवाज हो या आपके गाने या फिर आपने कुछ सेंड किया है, ये पर्सन बार बार उस गाने को सुन रहे हैं या फिर आपकी, अगर आपने इनके साथ मैसेज वगैरह किया है, ठीक है, वो पढ़ रहे हैं, लेकिन ये खुश नहीं है। और ना ही ये स्ट्रांग, ये मन को स्ट्रांग बनाकर ये डिसीजन ले पा रहे हैं। लेकिन हाँ, इनके अंदर एक कसमकस है, दिल में बहुत बातें ये छुपा रहे हैं। इनको एक दिल कह रहा है कि कुछ ऐसी बातें हैं जो आपसे शेयर कर ले, बट ये आपसे शेयर नहीं कर पा रहे हैं। और इनको ऐसा भी है कि आपके साथ थोड़ा इनको ऐसा फील हो रहा है डियर कि आपकी तरफ ये बात करे, कॉल मैसेज करे, लेकिन फीलिंग्स वो बहुत छुपा रहे हैं। लेकिन ये कह रहे हैं कि आपको स्ट्रांग रहना है, ये आपकी तरफ बढ़ना चाह रहे हैं, न्यू बिगनिंग चाह रहे हैं। आप उनकी सोलमेट हो, एक नई शुरुआत चाह रही है पर्सन, ठीक है। लेकिन ये सोच नहीं, समझ नहीं पा रहे हैं कि मैं करूं तो क्या करूं। डिसीजन लेना चाहते, डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। कुछ नया काम शुरू इन्होंने किया है, या फिर इनको ऐसा भी लगा कुछ मैं नया काम शुरू करूं। किसी के पार्टनर ऐसे भी सोच रहे हैं। आपने फाइनेंशियली भी इन्हें हेल्प किया है, ठीक है, और इस वजह से इस पर्सन ने अगर आपसे फाइटिंग किया है इस पर्सन ने, तो इनको शर्मिंदगी लग रही है डियर, पछतावा लग रहा है कि आपने हेल्प भी किया और आपके साथ इन्होंने ऐसा किया। देखिए यहाँ पे कुछ व्यूअर्स मैं बोलना चाहूंगी, अगर आप एक छत के नीचे रह रहे हो, ठीक है, या फिर नहीं भी रह रहे हो, कुछ व्यूअर्स आप लोग में जो फाइटिंग हुई है ना, देखिए तरफ दोनों तरफ है, आग दोनों तरफ लगी हुई है, लेकिन मुझे यहाँ लग रहा है डियर कि आप दोनों में ये दिल का रिश्ता है, एक बहुत इमोशनल रिश्ता है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा दोनों को बैलेंस करने की जरूरत है, ठीक है। देखिए दोनों अंदर से तड़प रहे हो, ठीक है, लेकिन किसी के ईगो की वजह से किसी का दिल दुखा है तो कहीं ना कहीं अंदर अंदर दोनों ही घुटन की एनर्जी में देख पा रही हूं। वो आपको मनाना भी चाहते हैं, आपके तरफ बात भी करना चाहते हैं, आपको हग करना चाहते हैं, गले लगाना चाहते हैं, लेकिन कुछ म्यूजिक से रिलेटेड ये गाना सुन रहे हैं, आपको याद कर रहे हैं, इमेजिन कर रहे हैं, और कहीं ना कहीं इनको लग रहा है कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है। इनको अंदर से एक रिग्रेट की एनर्जी है, इनसे कुछ गलती हुई है और ये पछता रहे हैं व्यूअर्स, और आपसे बातें भी छुपा रहे हैं, ये कोशिश भी कर रहे हैं, ठीक है, कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन इनसे नहीं हो रहा। लेकिन बदलाव आ रहा है, खुद में भी बदलाव ला रहे हैं, लेकिन आपके होने ना होने से इनके ऊपर बहुत बड़ा प्रभाव हो रहा है डियर, ठीक है। इनकी अगर फैमिली है डियर तो कुछ फैमिली से रिलेटेड डिसीजन लेना चाहते हैं, ठीक है। और ये जहां भी हो, थर्ड पार्टी कोई भी इनके लाइफ में है, वहां कॉम्प्रोमाइज चल रहा है व्यूअर्स, लेकिन ये कह रहे हैं कि आगे जाकर इतना भी मैं कॉम्प्रोमाइज नहीं करूंगा। कोई इनको भी मैनिपुलेट कर रहा है, कोई इनको भी प्रेशर दे रहा है, और ये सबकी बोझ उठा रहे हैं, सबका बर्डन ये खुद ले रहे हैं, और इनके दर्द को, इनके पेन को कोई नहीं समझ पा रहा।
हैप्पी तो ये नहीं दिख रहे हैं। इस देखिए, सही बात है कि इसमें सौरव मुझे बहुत एनर्जी आ रही कि मेंटली ना ये सो, सोच नहीं पा रहे हैं, डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं। पास्ट में ये बहुत रह रहे हैं व्यूअर्स, पास्ट में रह रहे कि स्ट्रेस ले रहे हैं, पास्ट से ये बंदा या बंदी नहीं निकल पा रहा। आपको ये मनाना चाहते हैं, ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह आपको मनाओ, लेकिन एक दिल कहता है मनाओ, एक दिल कहता है कंट्रोल करो, कंफ्यूज्ड। लेकिन सोच सोच कर ये पर्सन टूट जाते हैं व्यूअर्स, ठीक है। उनको पीस नहीं मिल रही है, वो खुशी नहीं मिल रही है, एक कमी सी है। और इन्होंने अगर आपको रुलाया, अगर इन्होंने आपको रुलाया है तो ये खुद रो रहे हैं। एक अटैचमेंट सा फील बहुत स्ट्रांग हो रहा है, लेकिन ये अंदर से रो रहे हैं। इस पर्सन के अंदर बहुत एक्सपीरियंस है लाइफ में स्ट्रगल का, फाइट करने का, बचपन से अब तक का सफर, पास्ट को लेकर इन्होंने बहुत सफरिंग, बहुत मतलब सफरिंग से गुजरे, बहुत ही सफर किया इन्होंने। लेकिन आपने इनको बदला है, ठीक है, आपने इनको बदला है, ऐसा वो महसूस कर रहे हैं। देखिए, गिल्ट इस बात का है कि आपसे इन्होंने फाइट किया है, आपकी दिल की नहीं सुनी है, ठीक है। ये कहना चाहते हैं मुझे मत छोड़ो, इनकी अंतरात्मा कह रही है मुझे मत छोड़ो। आपको ऐसा लगता है वो कह रहा है कि वो खुश हैं, तो ये कहना चाहते हैं मैं खुश बिल्कुल नहीं हूं। ये मिलकर बात कर कर डिसीजन लेना चाहते हैं। जो कुछ भी आप दोनों के बीच में हुआ ये शर्मिंदा है, रिग्रेट फील कर रहे हैं, लेकिन आपके लिए पैशनेट भी हैं। उनके फीलिंग्स को आप समझो, ये वो कहना चाहते हैं। कुछ ऐसी बातें हैं जो आपसे नहीं शेयर कर रहे हैं, तो आपको समझना होगा। दुख इन्हें भी है, लेकिन कहीं ना कहीं आपके लिए इनके अंदर रिस्पेक्ट है। और ये कुछ झूठ या झगड़ा कुछ तो हुआ है आप लोग में बीच में, जहां इन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन इनके ऊपर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ रहा है आपके बात ना करने से। और अगर आपके बीच में फाइटिंग वगैरह हुआ है तो ये फोटो से लेकर बात कर रहे हैं और आपसे माफी मांग रहे हैं। लेकिन इनको ऐसा भी लग रहा है डियर कि रूबरू है, प्यार, गले लगाना, माफी मांगना, ये कह रहा है, लेकिन एक दिल कह रहा है कंट्रोल करो।
ये लिब्रा हो सकते हैं, जोडियक साइन में लिब्रा यानी तुला, टॉरेस यानी वृषभ, लेकिन ईगो है बाबू, मैं ऐसा नहीं कहूँगी कि ईगो इसका एकदम खत्म हो चुका है, ईगो ही इनको कंट्रोल कर रहा है। सैजिटेरियस यानी धनु, एरिस यानी मेष, जेमिनाई, मिथुन, कैप्रिकॉन, मकर, पाइसेस, मीन, ये जोडियक साइन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। लेकिन ये न्यू बिगिनिंग चार है, लेकिन कसम कसम है ये। आप उनके लिए ऑनेस्ट हो, इनको महसूस है। अगर इनकी मम्मा है, मदर है, वो भी जिद पर है व्यूवर्स, और ये भी खामोश से चुप हैं। ये कोशिश करे कि आपसे बात कर लूं, ऐसे उनको फील हो रहा है। लेकिन एक बार बात होने से क्या होगा ना, अगर इनकी मम्मा मदर नहीं चाह रही हैं तो इनको लग रहा है कि आपसे बात कर कर फिर आपका दिल दुखाना, ये फिर बहुत ज्यादा स्ट्रेस ले लेंगे अगर इनकी मम्मा आप रोक रही हैं तो। लेकिन इनकी दिली इच्छा कि एक बार कोशिश कर लेता हूं, बात कर ला, लेकिन एक बार आपकी आवाज सुन लेंगे, एक बार उनसे बात हो जाएगी आपसे, तो फिर ये बहुत ज्यादा स्ट्रेस ले लेंगे। फिर आपकी आवाज, आपकी बातें याद आने लगेगी। अभी तो ये कंट्रोल कर रहे हैं, लेकिन ये कोशिश कर रहे हैं कंट्रोल करें, फिर उम्मीद जग जाएगी आपको लेकर कि कमिटमेंट देना है, मैरिज करना है, इसलिए ये बात भी नहीं कर रहे हैं। कांटेक्ट करना चाह रहे हैं इस वक्त, कांटेक्ट करने की एनर्जी है। हो सकता है बहुत भी आपकी तरफ कॉल मैसेज आया भी हो, ठीक है, बहुत लोग का कॉल मैसेज आया भी हो, लेकिन यहाँ कुछ के पार्टनर बहुत कंट्रोल कर रहे हैं, बहुत ज्यादा कंट्रोल कर रहे हैं। आप सोशल मीडिया पे एक्टिव हो, ठीक है, आप सोशल मीडिया पे कुछ भी बहुत एक्टिव हो, और ये पर्सन आपको सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा फोकस कर रहे हैं, बहुत ज्यादा आपको स्पाइक कर रहे हैं, ठीक है, और उन्हें लगा कि आप रन कर रहे हो, ठीक है, उनको लगता है कि आप रन कर रहे हो, लेकिन नजर आपके सोशल मीडिया पे होती है। आपके पर्सन की फीलिंग्स ऐसी है, म्यूजिक इसलिए सुन रहे हैं, आपके फोटो से इसलिए बात कर रहे हैं कि कोई भी इनकी फीलिंग्स को नहीं समझ रहा, कोई भी नहीं, इवन कि कभी-कभी इनको गुस्सा आता है, आप भी नहीं समझ रहे हो। इस कनेक्शन में कुछ लोग जेलेसी भी फील कर रहे हैं, कुछ लोग का हाथ भी है, किसी के मुझे लगा थ्री फाइव थ्री की एनर्जी, फाइव की एनर्जी, वन की एनर्जी, सेवन की एनर्जी है, पूरा खानदान कुछ के लिए फ्रेंड ऐसे भी दिखाई दे रहे हैं। लेकिन कुछ तो इनसे गलतियां हुई है जहां ये रिग्रेट फील कर रहे हैं, लेकिन बदलना चाहते, बदलाव लाना चाह रहे हैं। उनको पता है कि आप उनके लिए क्या हो। कोई है जो रिलेशनशिप में प्रॉब्लम प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा है व्यूअर्स, ठीक है, लेकिन ये थोड़ा सा कंट्रोल कर रहे हैं। ये चाह रहे कि बात ना करूँ तो ठीक है, बातें छुपा रहा हूँ तो ठीक है, लेकिन ये रहा भी नहीं जा रहा क्योंकि इनके अंदर पीस और शांति नहीं मिल रही है। लेकिन रिस्पेक्ट कर रहे हैं, दर्द है, पेन है, रो रहे हैं, अंदर से रो रहे हैं, ये सो नहीं कर रहे हैं, ये सो नहीं कर रहे हैं। इमोशंस आपके लिए हैं, इमोशनल भी हो रहे हैं, लेकिन ओवर थिंकिंग भी बीच में चल रही है। और कभी कभी इनको लग रहा है नहीं बातें क्लियर कर देना चाहिए, लेकिन कंट्रोल कर रहे हैं व्यूअर्स। लेकिन यहाँ पे किसी के पार्टनर हैं जिनके लाइफ में ऑप्शन है, या कॉलिग या सोशल मीडिया, कहीं तो है जहाँ इनको मात पड़ी है और आपका एहसास भी हो रहा कि उनके आपके साथ इन्होंने गलत किया है, लेकिन हिम्मत नहीं हो रही है डियर, लेकिन इनको गले लगाना है, प्यार करना है, माफी मांगनी है। दूसरे क्षण में इनकी एनर्जी हो जाती है कंट्रोल करो। आपके लिए ऑनेस्ट है वो, आप उनके लिए ऑनेस्ट हो, ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन ये कह रहे हैं आप पॉजिटिव रहो, आप स्ट्रांग रहो, क्योंकि उनको पता है कि आप उनकी स्ट्रेंथ हो, आप उनके लिए मैजिशियन का काम करती हो, है ना। आप मेल हो सकते हो, फीमेल हो सकते हो, ठीक है। लेकिन कोई है डियर जो आपके पार्टनर और आप दोनों के बीच कोई आया है या आई है जहाँ कंट्रोल बहुत कर रहा है या कर रही है, और आपके पार्टनर किसी चीज से ये डर रहे हैं, उनसे भी झगड़े और फाइटिंग हो रहे हैं। आपके आपके पार्टनर में एज गैप हो सकता है व्यूअर्स, ठीक है। एज गैप भी मुझे दिखाई दे रहा है। मुझे लग रहा है आज काम के सिलसिले में या फिर मुझे कुछ व्यूअर्स के पार्टनर ट्रैवल करते हुए नजर आ रहे हैं या ट्रैवल कर सकते हैं, ट्रैवल की एनर्जी है। कुछ व्यूअर्स आपकी तरफ कॉल मैसेज आ गया है, जरूर कमेंट में लिखें। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर कंट्रोल कर रहे हैं, चाह तो रहे हैं लेकिन बहुत ज्यादा कंट्रोल कर रहे हैं। इवन कि आपकी आवाज को सुनना चाहते हैं, गले लगाना चाहते हैं, दिल से माफी मांगना चाहते हैं, लेकिन एक मन इनका जो दिमाग है ना उसको बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं, कंट्रोल कर ले रहे हैं। तो आपको मैं इतना ही बोलना चाहूंगी कि आप पॉजिटिव रहें, अपनी स्ट्रेंथ बनाए रखें कि आपके पार्टनर बहुत कोशिश कर रहे हैं एक्शन लेने के लिए, ठीक है। कार्ड से भी क्लियर कर देती हूँ। दुखी तो है ये, अंदर अंदर रो रहे व्यूअर्स, ठीक है। बात भी हो रही है तो ये बंदा अंदर से कुछ छुपा रहा है, कुछ तो गलतियां हुई, या फिर आपको उन्होंने चीट किया है, या फिर बातें छुपाई है, या फिर आपसे फाइटिंग किया है, करियर को लेकर लॉसेस से गुजर रहे हैं, लोन वगैरह लिया इन्होंने, उससे टेंशन में है, किस किस को संभालूं।
मैरिड लाइफ है, वो प्रॉब्लम्स में है, पेरेंट्स का प्रेशर है, बहुत तरह का प्रेशर है, कैसे क्या करूं। जस्ट प्लीज गाइड कर, डिवाइन करें, नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, जस्ट प्लीज गाइड करें, क्लियर करें, जस्ट माँ काली शेरावाली कृष्ण राधा रानी। देखिए किंग ऑफ सोर्ड्स कहा ना, ये पैशनेट फील कर रहे हैं, आपकी तरफ एक्शन लेने की सोच रहे हैं, आना चाहते करें, खुद को बदलना चाहते हैं, एक्शन की एनर्जी आ गई है, ठीक है। किंग ऑफ सोर्ड्स और पेज ऑफ सोर्ड्स, ये पर्सन आपकी तरफ एक्शन लेना चाहते हैं। ओ माय गॉड, दुखी हैं, उदास हैं। One minute, four of cups की एनर्जी है, ठीक है। यहाँ पे आपके पार्टनर इस वक्त उदास हैं, कहा ना, ये सोच रहे कि क्या करूं, बात करूं, एक्शन लूं, फिर थोड़ी देर में इनका माइंड डिस्टर्ब हो जा रहा है, फिर नेगेटिव सोचने लग रहे हैं। थोड़ी देर पैशनेट फील करते हैं, एक्शन के बारे में सोच रहे हैं, थोड़ी देर के बाद ये पर्सन फिर नेगेटिव सोचने लगते हैं, प्यार ऑफर करूं या ना करूं, लेकिन खुद को कंट्रोल कर रहे हैं व्यूअर्स, ठीक है। कहा ना, दिल में दिमाग में फाइटिंग चल रही है, करूं कि ना करूं, पैशनेट भी है, एक्शन भी लेना चाहते हैं, आपकी तरफ बढ़ना चाह रहे हैं। The fool की एनर्जी आ गई है। देखिए ईगो हो सकते हैं, आपके पार्टनर की पर्सनालिटी अच्छी है, अच्छी जॉब हो सकती है। अगर ये मैरिड हैं, आपके पार्टनर मैरिड भी हो सकते हैं या आप मैरिड हो सकते हो, या मैरिज से रिलेटेड ये डिसीजन नहीं ले पा रहे व्यूअर्स, ठीक है। कि the fool की एनर्जी बता रही है कि अभी सोच समझ के डिसीजन नहीं ले पा रहे, लेकिन एक नई शुरुआत चाह रहे हैं, आपकी तरफ बढ़ना चाह रहे हैं। The fool की एनर्जी, ये कार्ड क्या बता रहा है, कुछ ना कुछ न्यू बिगिनिंग होने वाला है, ठीक है। रिश्ते में एक नई शुरुआत होने जा रही है, लेकिन मैं यहाँ बोलना चाहूंगी ये सोच समझ कर डिसीजन लेंगे, लेकिन आगे बढ़ेंगे। लेकिन इनका दिल कह रहा है कि मुझे डिसीजन लेना है, मुझे आगे बढ़ना है, ठीक है। कुछ नया काम हो सकता है डियर कि आपके पार्टनर या आप नया काम शुरू कर रहे हो, ठीक है, या किसी ने प्लानिंग करके रखा हुआ है, कुछ तो ये डिसीजन लेना चाहे जो आपसे शेयर करना चाहते हैं नए काम के सिलसिले में, एक न्यू बिगनिंग, काम को लेकर कहीं ना कहीं कुछ तो है, या बिजनेस हो, ठीक है। लेकिन यहाँ जो एनर्जी आई है आपके तरफ एक्शन लेना चाहते हैं, रिश्ते में एक नई शुरुआत चाह रहे हैं, पैशनेट एनर्जी बहुत आया डियर, लेकिन देख रहे हो फोर ऑफ कप्स, हमेशा ये दुविधा में है, हमेशा ये दुविधा में है।
मैरिज को लेकर ये क्लियरिटी आपको नहीं दे पा रहे हैं, ये आपसे कहना चाहते हैं। अगर मैरिड हैं तो ये पर्सन को भी ऐसा लग रहा है कि आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि फीमेल आ चुकी हैं, आप देख सकते हो द हाई प्रीस्टेस की एनर्जी। तो मैरिज से रिलेटेड ये डिसीजन नहीं ले पा रहे डियर, लेकिन हाँ एक नई शुरुआत होने वाली है। ये चाह रहे हैं कि इस रिश्ते में एक नई शुरुआत करूं, बैलेंस करूं, लेकिन बहुत स्ट्रांग मैरिज के बारे में ये डिसीजन नहीं ले पा रहे, लेकिन आपके तरफ बढ़ना चाहते हैं, ऑफर करना चाहते हैं, पैशनेट फील कर रहे हैं। इनमें थोड़ा ईगो भी मुझे दिख रहा है, ईगो भी है, पूरी तरह ईगो डाउन नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी इस रिश्ते की एक न्यू बिगिनिंग होने जा रही है। ये न्यू बिगिनिंग करना भी चाहते हैं। या फिर किसी ने काम स्टार्ट किया है, बिजनेस स्टार्ट किया है डियर, ठीक है, लेकिन मैं फिर भी कहना चाहूंगी अगर कोई बिजनेस या काम स्टार्ट कर रहे हो आपके पार्टनर, तो पूरी मतलब कहते हैं ना द फुल की एनर्जी है ना, अगर कोई बिजनेस शुरू कर रहे हो या आपके पार्टनर कर रहे हैं या आप कर रहे हो, पूरे पैसे मत लगाना, ठीक है, क्योंकि द फुल की एनर्जी है, सोच समझ कर पैसे लगाने की जरूरत है। यहाँ बिजनेस की मुझे यहाँ पे एनर्जी आ रही कि किसी के पार्टनर बिजनेस कर रहे हैं या फिर उन्होंने स्टार्ट करना है या आपने स्टार्ट करना है। अगर पैसे यहाँ लगा रहे हो बिजनेस में कहीं और भी, तो सोच समझ कर पैसे लगाना, ठीक है, और पूरे के पूरे पैसे मत लगाना, यहाँ आने वाले टाइम में लॉस हो सकते हैं, लॉसेस हो सकते हैं ना। तो आपके पार्टनर खुद में बदलाव लाना चाहते हैं, लेकिन इस वक्त बहुत स्ट्रांग डिसीजन वो नहीं ले पा रहे हैं, खुद को बदलना चाहते हैं, पछता रहे हैं, कुछ ऐसी बातें हुई हैं जो आपसे शेयर नहीं कर पा रहे, लेकिन इनकी दिली इच्छा है कि वो आपकी तरफ बढ़े, आपसे बात करें। पछतावा है, रिग्रेट है, लेकिन मन में बहुत सारे सवाल जवाब उठ रहे हैं। यहाँ पूरी तरह आपके पार्टनर बैलेंस में नहीं है। द फूल की एनर्जी, अचानक मूड हुआ तो आ गए, अचानक मूड हुआ तो गायब हो गए, आगे पीछे कुछ नहीं सोच रहे हैं, बस आ रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, मिल रहे हैं, फिर ये खामोश हो जाते हैं। तो मैरिज से रिलेटेड ये सोच रहे हैं, लेकिन कोई फीमेल आप दोनों को एक होने देना नहीं चाहती, जिस वजह से आपके पार्टनर कह रहे हैं कि उसके लिए आपको वेट करना होगा। सिर्फ मैं इस रिश्ते में बैलेंस लाना चाहता हूँ, रिश्ते को सुधारना चाहता हूँ और आपको लेकर आगे तक जाना चाहता हूँ। बहुत मिक्स एनर्जी है और बहुत ही आपके पार्टनर खुल नहीं रहे हैं डियर, सबसे बड़ी बात। लेकिन हाँ, बहुत भी उसके पार्टनर आपकी तरफ बढ़ रहे हैं। वहीं पे दूसरी एनर्जी में आपके पार्टनर अभी भी बहुत कंफ्यूज्ड हैं, बहुत उदास हैं, निगेटिव थॉट्स भी आते हैं, पॉजिटिव भी आते हैं, लेकिन इमोशंस दिख रहे हैं। तो चलिए, ये है उनकी एनर्जी। बहुत तो बदलाव नहीं आया है, लेकिन हाँ बहुत लोग का मुझे लगा कॉल मैसेज आ गया है, लेकिन एक कसम कस है, क्लियरिटी नहीं दे पा रहे हैं, उदास भी है, चाहत भी है, प्यार भी है, रिग्रेट भी है, और इन्हें कुछ समझ में भी नहीं आ रहा है। लेकिन यहाँ पे बहुत के पार्टनर आपके तरफ बढ़ते हुए नजर भी आ रहे हैं। बहुत जल्द द फुल की एनर्जी है, आपके पार्टनर एक्शन लेना चाहते हैं। दूसरी एनर्जी में आपके पार्टनर अभी सोच ही रहे कि क्या करूं, करूं या ना करूं।
वीडियो अगर आपसे रेजोनेट करता है डियर तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और जिन लोगों की कॉल मैसेज आती है, बातचीत होती है, आपके पार्टनर से मुलाकात होती है, कमेंट में ज़रूर लिखें, ठीक है? Thank you so much and God bless you.